कि नमस्कार दोस्तों क्लास नाइन्थ महारा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स पार्ट फर्स्ट अलजेब्रा उसमें चाप्टर नमबर टू रियल नमबर्स प्रैक्टिसेट 2.2 में क्वेशन नमबर त्री तक क्वेशन्स इसके पहले के वीडियो में हो चुके हैं तो क्वेशन नमबर फोर अभी हमें लेना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अनुरुद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक शेर करें और बिल आइकॉन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं कॉस्षे नमबर फोर क्या है देखे राइट एन त्री इर्षिनल नमबर बिटविन टू नमबर गिवण बिलोई तो यह जो क्वेशन है वह हम टू टाइप से स्वाल कर सकते हैं कौशन क्या पूचा गया है कि जो दो रैशनल नमबर यहां पे दिये गए हैं इन दोनों के बीच में और तीन राशनल नंबर between these two rational numbers इसका मतलब इन दोनों में जो smaller होगा minus 0.5 smaller है तो minus 0.5 से greater और 0.3 से smaller इन में सिर्फ तीन राशनल नंबर हमें लिखने हैं आप देखें rational number between rational numbers between any two numbers यह एक point है वो पहले हमें समझना होगा कि suppose A and B अगर हमें numbers दिये गए हैं तो इन दोनों के बीच में जो rational number होगा rational number between A and B is equal to एक formula है यह है A plus B divided by 2 किसी भी दो numbers suppose यहाँ पे 2 है और यहाँ पे number suppose 5 है तो इन दोनों के बीच में जो exact middle point होगा वो point हमें point करने के लिए वो number point करने के लिए हमें इन दोनों के addition करने है 2 प्लस 5 और 2 से इसी डिवाइड करना है तो 5 प्लस 2 7 by 2 होगा 7 को 2 से डिवार करेंगे तो यहाँ पे 3.5 आएगा तो 3.5 जो number होगा वो 2 से जितना greater होगा उतना ही 5 से यह smaller होगा देखिए 3.5 से अगर हम 2 माइनस करते है 3.5 माइनस 2.0 तो यह जो number होगा वो 1.5 होगा और 5 से अगर हम 3.5 माइनस करते है तो बोरो यहाँ का एक 10 10 माइनस 5, 5 point के निचे point 4 माइनस 3, 1 1.5, 1.5 तो 5 और 3.5 का भी difference वही है और 2 और 3.5 इन दोनों का भी difference वही है तो exact middle number हमें मिल गया जो की 2 और 5 इन दोनों के बीच में है तो जो middle number है यह find करने के लिए formula है A plus B divided by 2 जो भी number दिये हैं उनका addition करो उनकी और 2 से divide करिए अब suppose हमें 2 और 10 ऐसे दो number दिये गए है और इनके बीच में जो 3 numbers हैं वह find करना है 2 नहीं अभी एक नहीं अभी 3 number find करना है तो कैसे करना है देखिए पहले इन दोनों का exact middle number find करिए 10 plus 2 12 होगा 12 को 2 से divide करिए 6 तो 6 होगा middle 6 minus 2 4 10 minus 6 4 होगा अब 2 और 6 इन दोनों के बीच में जो exact middle number होगा वो find करिए 6 plus 2 8 divided by 2 यह होगा 4 10 plus 6 16 divided by 2 यह होगा 8 तो यह 3 number जो है 2 और 10 के बीच में आ गए सेव ऐसे ही हम जो question number 1 है वो हम solve कर सकते हैं question number 1 में है 0.3 एक number तो हम यहाँ पे भी ले सकते है 0.3 and minus 0.5 तो अब इन दोनों के बीच में जो एक number है अगर वो find करना है तो यहाँ पे हम ऐसे भी ले सकते हैं देखे इन दोनों में smaller number 0.5 minus 0.5 है negative number हमेशा positive number से smaller होता है तो minus 0.5 और 0.3 हमने यहाँ पे लिख लिख लिया है तो इन दोनों के exact middle में जो point होगा जो number होगा वो अगर find करना है तो 0.3 plus minus 0.5 इन दोनों के हमें addition करना होगा और 2 से divide करना होगा तो अब देखे क्या होगा 0.3 plus into minus minus 0.5 divided by 2 अब 0.3 से 0.3 से हमें 0.5 minus करना है तो 0.5 minus नहीं होगा क्योंकि 0.5 greater number यह smaller number है तो अब हमें क्या करना है जो greater number है उससे हमें smaller number minus करना है addition subtraction का rule हमें use करना है एक number positive एक number दूसरा negative दोनों का लग-लग sign है तो greater number से smaller number minus करिए और greater number का sign subtraction को लिखिए तो 0.5 minus 0.3 होगा 0.2 और greater number का जो sign है minus हमें इसे लिखना है तो minus 0.2 को 2 से डिएड करना है तो 2 से डिएड करने के बाद क्या होगा देखिए 2 minus divided by plus minus आएगा फिर 2 0 is a 0 point 2 1 is a 2 minus 0.1 तो exact जो middle point आएगा minus 0.1 यहां पर आएगा अब minus 0.1 और minus 0.5 इन दोनों के बीच में जो number होगा middle वो हमें find करना है तो इन दोनों के फिर addition करिए minus 0.5 plus minus 0.1 2 से डिएड करिए तो अब देखिए minus 0.5 plus into minus minus 0.1 divided by 2 अब इन दोनों के अगर addition करने है में same sign है तो addition करना होगा minus 0.5 minus 0.1 तो यह 0.6 divided by 2 तो यह होगा 0.3 और greater number sign minus तो यहां पर भी minus होगा minus 0.3 तो हमें यहां पर मिलेगा number minus 0.3 अब minus 0.1 और 0.3 इन दोनों के numbers के बीच में अगर number find करना है तो minus 0.1 minus 0.1 plus 0.3 इन दोनों के addition करिए 2 से divide अब दोनों का sign अलग अलग है तो 0.3 greater number से 0.1 smaller number minus करिए 0.2 अब यहां पर जो 0.2 होगा 0.3 का greater number है तो 0.2 को sign प्लस होगा तो 0.2 divided by 2 तो यह होगा 0.1 positive तो हमें इन दोनों के बीच में जो number मिला है वो 0.1 मिला है तो देखें minus 0.5 से greater minus 0.3 उससे greater minus 0.1 उससे greater 0.1 और उससे greater 0.3 तो हम इसे increasing order से लिख सकते हैं सबसे smallest minus 0.5 अब उससे greatest जो हमने find कर लिया है minus 0.3 उससे greatest minus 0.1 उससे greatest 0.1 और इससे number से greater 0.3 तो यह हम order लिख सकते हैं यह 3 number जो है वो minus 0.5 और 0.3 इन दो numbers के बीच में आते हैं अब और जो दूसरी method है अब देखें दूसरी method कैसे है 0.5 number line अगर हम ले तो यहाँ पे होगा 0 यहाँ पे 1 यहाँ पे suppose minus 1 left side में और right hand side में plus 1 तो 0 के आगे 0.1, 0.2, 0.3, 0.9 तक यहाँ number आएंगे और 0.9 के बाद 0.1 अगर हम plus करते हैं तो 1 आता है तो 0.3 जो होगा वो number 1, 2, 3, third line होगा 10 equal part करने के बाद 0.3 यहाँ पे होगा positive और minus 0.5 minus 0.5 यहाँ पे होगा अब minus 0.5 और 0.3 इन दोनों के बीच में जितनी भी numbers हैं वो हम number यहाँ पे लिख सकते हैं answer में तो देखे 0 भी लिख सकते हैं इन दोनों के बीच में होगा minus 0.1 भी लिख सकते हैं minus 0.2 भी लिख सकते हैं minus 0.3 भी लिख सकते हैं minus 0.4 अब इन में से कोई भी 3 number आप चूज कर लेजिए minus 0.5 greater than minus 0.4 greater than minus 0.3 greater than minus 0.2 3 numbers होगए greater than 0.3 लिखे या फिर यहाँ पर आप 0 भी लिख सकते हैं 0.1 भी लिख सकते हैं 0.2 तक लिख सकते हैं left hand side में कैसे होता है देखे, minus 0.1, minus 0.2, minus 0.3, minus 0.4, minus 0.5, minus 0.6, minus 0.9, फिर उसके बाद minus 1 आएगा, देखे, 0.1, फिर उसके बाद 0.2, 0.3, इन सभी में same difference है, अब यह ऐसे करते-करते 0.9 तक नंबर आ जाए, तो serial इनके आगे का जो नंबर होगा, इस serial में, वो 1.0 होगा, फिर उसके बाद 1.1, 1.2, 1.3 ऐसे नंबर से आएगे, देखे, समझे, 0.1, 0.2, 0.3, 0.9 तक आगए नंबर, अब देखे, 0.1 में, हमें 0.1 प्लस करने के बाद 0.2 आएगा, फिर 0.1 प्लस करने के बाद 0.3 आएगा, 0.9 में, 0.1 प्लस करने के बाद, 9 प्लस 1, 10 को 0 लिखना है, बारो 1, 1 प्लस 0 प्लस 0 मतलब 1.0 तो 1 आता है, तो इसलिए, तो ऐसे यह नंबरिंग होगी, उम्मिद करता हूँ कि यह कोशन जो है, वो आपको समझ में आ गया होगा, अब नेक्स्ट जो नंबर्स हैं, माइनस 2.3, माइनस 2.33, अब थोड़ा आप सोच कर बताएं, इन दोनों में, समालर नंबर कुझा है, और ग्रेटर नंबर कुझा है, थोड़ा सा आप समय लिजिए, आपने डिसेड कर लिया होगा, तो में आपको बता दू, number line पे यहाँ पे suppose 0 है यहाँ पे minus 1 यहाँ पे minus 2 और suppose यहाँ पे minus 3 है तो minus 2.3 minus 2.33 यह दोनों numbers minus 2 और minus 3 इन दनों के बीच में आते हैं तो minus 2.3 minus 2.3 कहाँ पे आगा देखिए minus 2.3 मतलब minus 2 और minus 3 इन दनों के बीच में हमने अगर equal 10 part कर लिए 1, 2, 3, 4, 5 10 बाट कर लिए तो माइनस 2.3 1, 2, 3, 3rd लाइन पे यहाँ पे माइनस 2.3 आएगा अब माइनस 2.33 तो माइनस 2.3 मतलब माइनस 2.3 0 होता है अब यहाँ पे हम तोड़ा समझेंगे कि सब्बोस नमबर लाइन पे यहाँ पे माइनस 2.3 0 है अब इसके बाद जो नेक्स्ट यहाँ पे लाइन होगी वो समझो यहाँ पे माइनस 2.3 है माइनस 2.4 यहाँ पे आएगा अब देखें माइनस 2.1 माइनस 2.2 माइनस 2.3 माइनस 2.4 माइनस 2.5 माइनस 2.9 फिर माइनस 3 माइनस 2.9 में हम फिर 0.1 को माइनस करना है क्योंकि हमें लेफट साइड में जाना है तो यहाँ पे एडिशन करने होगी सेम साइन है तो 9 प्लस 1 10 यहाँ पे बारवन माइनस 3.0 यहाँ पे आएगा अब देखे इन दोनों के बीच में अगर हम और 10 इक्वल पार्ट करते हैं यहाँ पे 1,2,3,4,5 फिफ्ट पार्ट आएगा तो 10 इक्वल पार्ट करते हैं तो यहाँ का जो फिर्स्ट पार्ट होगा उसे हमें लिखना है माइनस 2.31 फिर होगा माइनस 2.32 माइनस 2.33 माइनस 2.34 माइनस 2.35 यहां तो खोगा माइनस 2.39 अब इसमें प्लस करना होगा हमें 0.01 तो यह माइनस 2.4 हमें यहां पे मिलेगा ओमित करता हूँ कि यह आप समझ रहे होंगे नमबर लाइन पे नमबर्स तो माइनस 2.31 के बाद माइनस 2.35 3.2 आएगा माइनस 2.3 3 आएगा तो हमें जो नमबर्स फैंड करना है वो माइनस 2.3 और माइनस 2.33 के बेच में तो माइनस 2.3 क्या होगा देखें माइनस 2.3 माइनस 2.3 मतलब यह और माइनस 2.33 तो माइनस 2.33 माइनस 2.33 यहां पे होगा नमबर मैनस 2.1, मैनस 2.2, मैनस 2.3, 3 सरी, यहां पे मैनस 2.31, 2.32, 2.33 यहां पे होगा, मैनस 2.33 अब देखे, मैनस 2.30, हम यहां पे लिखते हैं मैनस 2.30 और यह मैनस 2.33 3, अब इनके बीच में जो numbers मिलेंगे हमें, तीन number लिखने हैं, तो minus 2.3, 1 एक number हो गया, minus 2.32, ये दूसरा हुआ, अब और एक number हमें चाहिए, जो इन दोनों के बीच में हो, तो minus 2.32 का मतलब होता है, minus 3.20, तो minus 2.3 2 5, ये number लेजे, तो ये क्या होगा, देखिए, minus 2.32, और minus 2.33, इनके बीच में, 10 अगर equal part हम करते हैं, तो उनमें ये number हमें मिलेगा, तो हम यहाँ पे एक number लिख सकते हैं, minus 2.31, minus 2.32, minus 2.325, अब ये भी लिख सकते हैं, minus 2.31, 3, 2, 1, minus 2.3, 2, 2, ये भी लिख सकते हैं, तो ये तीन number जो हैं, इन दोनों के बीच में आप लिख सकते हैं, ये एक method हो गई, दूसरे method जो आपको पताई है, इन दोनों के addition करेए, exact middle number find करेए, फिर इन दोनों के addition करेए, exact middle number, फिर इन दोनों के addition, एक्जेक्ट मिडल नंबर तो ये मितड़ हम अगले वीडियो में लेंगे तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों ठीक है थैंक्यू आपका वीडियो देखने के लिए